If you guys remember last time hesitatingly मेरे को जन्माष्टमी का प्रसाद बनाने का मौका मिला, लेकिन वो इतना बढ़िया बना था कि इस बार तो मेरे को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी गई। तो मैंने भी कहा बनाते हैं फिर। सबसे पहले मैंने काइंड ऑफ कंडेंस मिल्क बनाने के लिए दूध और चीनी को पहले ही साइड रख दिया। फिर अपने ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करना है, जिसमें मैंने काजू, आमंड्स, गोंद और चिरौंजी को यूज़ किया था। हल्का सा कलर आते हैं इनको निकाल लेना। उसके बाद कुछ चीज़ों को ड्राई रोस्ट करना है, जिसमें melon seeds, dry coconut and मखाने थे। मेलन को थोड़ा ध्यान से क्योंकि वो फटता है। बाकी तो फिर अपने मिल्क के अंदर इन सबको ऐड करके मिक्स कर देना है। देखो मेरे पास चांस था कि मैं यहाँ पे कुछ नया एंड डिफरेंट ट्राई करूँ, बट I decided ये एक तो ये प्रसाद है, दूसरा किसी नई चीज़ को बनाने से अच्छा अपनी एग्जिस्टिंग चीज़ को मास्टर करना है जो बहुत डिफिकल्ट होता है। तो मैं उसी राह पे चला। यहाँ मैंने थोड़े से ट्वीक्स किए, अपने कंडेंस मिल्क को भी और बेटर बनाया एंड फ्राइंग में भी काफ़ी इंप्रूवमेंट करी थी और मैंने गोंद भी यूज़ की थी। नेवरदलेस फाइनली इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। किसी भी ग्रीस्ड पैन में से रख के ठंडा होने देना है, फ्रिज में भी कर सकते हो। एंड रात को बारह बजे इसको भोग लगा के टेस्ट करना है। And finally happy Janmashtami.